जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। तो दोस्तों, यहाँ पर बिहार शिक्षक नियोजन को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो कि आपके सामने है। देख सकते हैं, शिक्षक नियोजन 1590 में आठ सौ तिरासी सीटों पर हुआ चयन, डीओ ने निदेशक से मांगी अनुमति। सेकंड फेज में इकसठ नियोजन इकाई की मुख्यालय पर होगी कॉउंसलिंग। एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है और जो कॉउंसलिंग जो 400 नियोजन इकाई जो है रद्द हुआ है, उसमें जो है इकसठ नियोजन इकाई का यहाँ पर डाटा सामने आ गया है, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर कि पंचायत नियोजन इकाई के लिए के लिए हुई कॉउंसलिंग के दौरान हंगामे एवं अनियमितता की शिकायत के कारण इकसठ इकाइयों को इकाइयों की रद्द रद्द हुई। ये जो है मुजफ्फरपुर से अपडेट आ रहा है, कॉउंसलिंग फिर से होगी। हालांकि इन सभी नियोजन इकाई की कॉउंसलिंग अब जिला मुख्यालय में होगा, यानी होगी, यानी जो भी जो है 400 में से यहाँ पर इकसठ का यहाँ पर बताया जा रहा है, जो कि मुजफ्फरपुर से अपडेट आ रहा है। मुजफ्फरपुर से ये जो इकसठ नियोजन इकाई का नाम यहाँ डाटा जो है सामने आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इस तरह से जो है हर एक जिला का आपको यहाँ पर लिस्ट मिलेगा। आगे इसमें लिखा हुआ है कि ये जो कैंसिल हुआ है एक इकसठ नियोजन इकाई का, वो जो है अब सभी नियोजन इकाई जो है अब कॉउंसलिंग होगा जिला मुख्यालय में। आगे लिखा है कि 12 जुलाई को हुई कॉउंसलिंग में पारू पारू की 28, गया घाट की 17, साहबगंज की 3, मोतीपुर की 7 और सकरा की 5, सरैया की एक नियोजन इकाई की कॉउंसलिंग जो है रद्द कर दी गई है। डीओ अब्दुल अंसारी ने इसको लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक को पत्र भेजा है और इसको लेकर जो है पत्र भेजा है। आगे कहना है कि उन्होंने इस इकाइयों की कॉउंसलिंग सेकंड फेज में जिला मुख्यालय पर कराने की अनुमति मांगी है। ये जो है जिला मुख्यालय में कराने की अनुमति मांगी है। आइए आगे पढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि पत्र में बीओ बीओ की रिपोर्ट का हाला बीओ की रिपोर्ट का हवाला देकर लिखा है कि कॉउंसलिंग केंद्रों पर अभ्यर्थियों ने अराजक स्थिति पैदा कर कॉउंसलिंग को बाधित कर दिया। आगे इसमें लिखा हुआ है कि देख सकते हैं डीओ ने बीओ के पत्र का हवाला देकर पूरी जानकारी दी। इन नियोजन इकाई की जो है कॉउंसलिंग हुई है रद्द। और यहाँ दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं केंद्रों पर तैनात अभ्यर्थियों की रिपोर्ट के आधार पर कॉउंसलिंग रद्द की गई। जिले में 200 पंचायत नियोजन इकाइयों में पंद्रह पदों की प्रारंभिक विद्यालय में कक्षा एक से पाँच तक के समान व उर्दू शिक्षकों की बहाली होनी है। इसमें तेरह सौ छियासठ सामान्य और दो सौ तेईस उर्दू शिक्षक पद हैं। फ़र्स्ट फ़ेज़ की काउंसलिंग में आठ सौ आठ सौ तिरासी सीटों पर ही काउंसलिंग का चयन हो सका है। आगे इसमें लिखा है कि इकसठ नियोजन इकाई के 706 पद खाली रह गए। डीपीओ स्थापना जामुद्दीन ने कहा कि सामान्य के लिए 833 व उर्दू के लिए 50 अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। सामान्य के सामान्य के 533 व उर्दू के एक सौ तिहत्तर पद जो है खाली है। यानी मुजफ्फरपुर से ये अपडेट आ रहा है। मुजफ्फरपुर का जो है इन नियोजन इकाई को जो है रद्द किया है इकसठ, इसका डाटा जो है रिलीज़ कर दिया गया है, देख सकते हैं आप। यानी जो यहाँ पर जो है पंद्रह सौ नब्बे पदों की बहाली होनी है, ये मुजफ्फरपुर जिला से अपडेट आ रहा है। आगे इसमें लिखा है, यहाँ पर देख लीजिए कि इन नियोजन इकाई की काउंसलिंग हुई है रद्द। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए पारू का, ये पारू का है, उसके बाद यहाँ पर गया घाट का यहाँ पर है, आप इसे जो है पढ़ लीजिए। उसके बाद यहाँ पर सरैया का है, मोतीपुर का है, साहबगंज का है, उसके बाद सकरा का है। यानी इकसठ नियोजन इकाई का जो है, अगर इसमें से आपका काउंसलिंग जुलाई में हुआ है, यानी पाँच तारीख बारह तारीख को जो काउंसलिंग किया गया था, अगर हुआ है उसमें, या जुलाई में जो काउंसलिंग कराया गया था, इन नियोजन इकाई में अगर काउंसलिंग हुआ है तो आपका जो है रद्द हो गया है, जो कि आपको सेकंड फ़ेज़ में होगा, जो कि दो अगस्त से स्टार्टिंग होगा। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका सेकंड फ़ेज़ में कराया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर और एक अपडेट आ रही है, देख सकते हैं कि नियोजन फ़ाइल की लूट मामले में प्राथमिकता, ये जो है नवानगर बक्सर से अपडेट आ रही है। क्या है देख लीजिए कि नवानगर में पंचायत सचिव से शिक्षक नियोजन की फ़ाइल लूटे जाने के मामले में बासु दे, बासुदेवा ओपी में चार अज्ञात विरोध प्राथमिक दर्ज कर ली है। आवेदन के अनुसार दो बाइक पर सवार चार व्यक्तियों ने नियोजन रद्द करने की बात कहते हुए जबरदस्ती उसने फ़ाइल छीन ली। बताया जाता है कि जानकारी मिलने के बाद पुलिस अधीक्षक के दबाव पर इसकी प्राथमिकता दर्ज की गई। आगे इसमें लिखा है कि बासु देवा ओपी को दिए गए आवेदन के अनुसार यह घटना दिन के साढ़े ग्यारह बजे की बताई जा रही है। दर्ज प्राथमिकता में पंचायत सचिव द्वारा अपराधियों के मुंह ढके होने की बात बताई गई है। साथ ही हथियार तनने एवं गोली मारने की धमकी की बात का कोई जिक्र नहीं किया गया है। आवेदन के अनुसार नवानगर बीआरसी भवन से प्राप्त नियोजन की फ़ाइल में सभी तेरह अभ्यर्थियों की फोल्डर फ़ाइल, सभी का मूल प्रमाण पत्र, अंतिम मेधा सूची के साथ मूल आवेदन पत्र मौजूद थे। बाइक द्वारा नियोजन की फ़ाइल लेकर वे जो है पंचायत सचिव अशोक सिंह और दयाशंकर मिश्र के साथ जिला मुख्यालय जाने के क्रम में जैसे ही नवोदय विद्यालय की बाउंड्री के पास पहुँचे कि नवानगर प्रखंड कार्यालय की ओर से पहले एक बाइक पर चेहरे पर मास्क लगाए दो सवार आए और ओवरटेक कर उन लोगों को रोक लिया। और अभी अभी वे लोग कुछ समझ पाते कि अचानक एक दूसरे बाइक पर सवार दो व्यक्ति चेहरा ढके आए और गाली गलौज करते हुए शिक्षक नियोजन की फ़ाइल मांग मांगी। इनकार करते ही दूसरी बाइक पर सवार व्यक्ति ने धमका दे धक्का देकर गिराया और ज़बरदस्ती फ़ाइल छीन ली। घटना को अंजाम देने के बाद सभी डुमराव की ओर से यह कहते हुए भाग निकले कि नियोजन को रद्द करना है। हालाँकि इस दौरान उन लोगों ने उन लोगों के साथ मौजूद दोनों पंचायत सचिवों के पास मौजूद फ़ाइल के बारे में पूछा तक नहीं और चले गए। घटना का ज़िक्र करते हुए आवेदन ने आवेद, आवेदक ने बताया कि सरकारी कार्य में बाधा डाल डालते हुए अपराधियों ने साजिश के तहत उनसे नियोजन की फ़ाइल छीन ली है। हालाँकि थाने में दर्ज कराने के लिए दिए गए आवेदन में ना तो किसी हथियार का ज़िक्र किया गया और ना लूट आदि शब्द का प्रयोग किया गया है। जबकि घटना के बाद पूछे गए पंचायत सचिव ने हथियार के बल पर बल पर फ़ाइल छीनने की बात बताई है। इधर काउंसलिंग के दौरान उनसे पूर्व हुई घटना के नवानगर प्रखंड के पंचायतों में शिक्षक नियोजन को लेकर हुई काउंसलिंग पर उंगलियाँ उठने लगी। काउंसलिंग के पूर्व ही गिरधर बराव बराव पंचायत में पाँच आवेदक आवेदकों को, आवेदकों ने आवेदन गायब होने का मामला तथा काउंसलिंग के दौरान बेलाव पंचायत के कुछ अभ्यर्थियों द्वारा किया गया हंगामा काउंसलिंग में गड़बड़ी का प्रयास प्रयास की ओर इशारा कर रहे। इधर इस घटना से चार पंचायत सिरौल, बाबूगंज इंग्लिश और बहरेली एवं बेलाव में चयनित तेरह अभ्यर्थियों की चिंता जो है काफ़ी बढ़ गई है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि नियोजन फ़ाइल लूट के मामले भी अब आ रहे हैं। यानी दोस्तों अब अगर आप डॉक्यूमेंट भी देते हैं तो आपका जो है यहाँ पर अगर इस तरह की घटना होती है तो आपके लिए बहुत चिंता का विषय है। तो दोस्तों जो भी अपडेट आएगा आपके साथ साझा किया जाएगा। तो सेकंड फ़ेज़ में जो है इकसठ नियोजन इकाई में जो है मुख्यालय में काउंसलिंग होगी। जो मुजफ्फरपुर से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। इसी तरह अपडेट के साथ बने रहिए, जो भी अपडेट आएगा आपके साथ साझा किया जाएगा।